नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज से हम ग्राम समाज और विकास की टॉप 50 एमसीक्यूज़ की सीरीज को शुरू करने जा रहे हैं और इस सीरीज के माध्यम से हम डेली बेसिस पर ग्राम समाज और विकास के 50 बेहतरीन प्रश्नों को डिस्कस किया करेंगे। तथा ये जो आपकी सीरीज है, आपकी लेखपाल की जो आगामी परीक्षा 19 जून को होने वाली है, उसके लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। तो यह हमारा इस सीरीज का पार्ट वन है। चलिए पार्ट वन को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि पार्ट वन में हमने कौन-कौन से बेहतरीन प्रश्नों को सम्मिलित किया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, जाबो ग्रामीण खेती करने का एक तरीका है। तो आपको बताना है कि जाबो और ग्रामीण खेती का तरीका किस राज्य में देखने को मिलता है, आपको उस राज्य की पहचान करनी है। तो जाबो नामक जो ग्रामीण खेती का तरीका यह देखने को मिलता है नागालैंड में, यानी कि ऑप्शन आपका जो यहाँ पे बी है बिल्कुल सही, सही हो जाएगा, नागालैंड। यहाँ पे जनगणना 2011 की बात की गई है। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की कितनी प्रतिशत ग्रामीण आबादी है, उत्तर प्रदेश में कितने प्रतिशत ग्रामीण आबादी निवास करती है, आपको बताना है। तो 2011 के सेंसस के बारे में उत्तर प्रदेश से रिलेटेड कुछ मैं डेटा आपको बता देता हूं जो आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे प्रदेश की कुल जनसंख्या की, यानी कि उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या कितनी है और 2011 के सेंसस के अनुसार तो उन्नीस लाख, उन्नीस करोड़, उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख, आप ध्यान से याद कर लीजिएगा, उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस यह टोटल पॉपुलेशन है किसकी, तो यह टोटल पॉपुलेशन है पूरे उत्तर प्रदेश की 2011 के जनगणना के अनुसार। तथा इस पॉपुलेशन में से कितनी पुरुष हैं कितनी महिलाएं हैं उनको भी आप नोट डाउन कर लीजिए। तो इस पॉपुलेशन में से पुरुषों का प्रतिशत आपका है बावन दशमलव दो आठ, इसे भी आप याद कर लीजिएगा, और बावन दशमलव दो आठ प्रतिशत आपके क्या हैं, पुरुष हैं। और महिलाएं कितनी हैं, तो महिलाएं आपकी हैं forty seven point, forty seven point seven two percent. तो ये वाला डेटा आपका महिलाओं का है, सैंतालीस दशमलव सात दो प्रतिशत महिलाएं हैं इनमें से, और पुरुषों की प्रतिशतता कितनी है, तो बावन दशमलव दो आठ प्रतिशत आपके पुरुष हैं। ये 2011 के सेंसस के अनुसार मैं आपको डेटा बता रहा हूँ। तथा 2011 के सेंसस के अनुसार उत्तर प्रदेश में कितनी नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत है और कितना ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत, उसको भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे अगर हम ग्रामीण जनसंख्या की बात करें तो उत्तर प्रदेश की कुल ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत कितना है, तो सतहत्तर दशमलव सात। उत्तर प्रदेश की जितनी जनसंख्या है उस जनसंख्या में से सतहत्तर दशमलव सात शून्य प्रतिशत जो जनसंख्या है वह ग्रामीण है जनसंख्या है। वहीं नगरीय जनसंख्या की अगर हम बात करें तो उत्तर प्रदेश की नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत कितना है, तो बाईस दशमलव तीन शून्य प्रतिशत की जो आबादी है वह नगरीय आबादी है। ये डेटा मैं आपको बता रहा हूँ 2011 के सेंसस के अनुसार। तो ये उत्तर प्रदेश के डेटा जो मैंने आपको बताया अभी, इनको कम से कम आप नोट डाउन कर लीजिएगा।
ये प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तथा दो फैक्ट मैं और आपको बता देता हूँ उत्तर प्रदेश की जनगणना से रिलेटेड। तो पूरे देश में, यानी कि हमारे देश में, हमारे देश का जितनी भी आबादी है, उस आबादी का, हमारे देश की टोटल आबादी के जो सोलह दशमलव पाँच शून्य प्रतिशत लोग हैं वे केवल भारत उत्तर प्रदेश में निवास करते हैं। यानी कि पूरे भारत की, पूरे भारत की जनसंख्या का सोलह दशमलव पाँच शून्य प्रतिशत लोग केवल उत्तर प्रदेश में निवास करते हैं। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। और एक फैक्ट और आप, आप याद रखिएगा, पूरे देश का जितना क्षेत्रफल, जितना एरिया है, उस एरिया का सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत लोग केवल उत्तर प्रदेश में निवास करते हैं। तो ये सारे डेटा भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके सामने है, प्रदेश में भू अभिलेख के रखरखाव का उत्तरदायित्व किसे सौंपा गया है? इंपॉर्टेंट है प्रश्न। तो उत्तर प्रदेश में भू अभिलेख के रखरखाव का जो उत्तरदायित्व है ये सौंपा गया आपका जिला अधिकारी को, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है, जिला अधिकारी को। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान की स्थापना कहाँ पर की गई है? तो राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान आपको मिलेगा हैदराबाद में, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, हैदराबाद में आपको मिलेगा राष्ट्रीय ग्रामीण विकास संस्थान, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्न में से कौन सा कृत्य ग्राम पंचायत में सम्मिलित नहीं है? आपको उस कृत्य की पहचान करनी, उस कार्य की पहचान करनी है जो ग्राम पंचायत से संबंधित नहीं है। तो कानून व्यवस्था को बनाए रखना यह ग्राम पंचायतों का काम नहीं होता, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। और बाकी तीनों जो कार्य हैं ग्राम पंचायत के हैं, परंतु ऑप्शन ए वाला जो कानून व्यवस्था वाला कार्य है यह ग्राम पंचायत से रिलेटेड नहीं है। ग्राम भू, ग्राम भू प्रबंधन समिति का अध्यक्ष कौन होता है, आपसे पूछा जा रहा है। तो ग्राम भू प्रबंधन समिति का अध्यक्ष होता है आपका ग्राम प्रधान, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है, ग्राम भू प्रबंधन समिति का अध्यक्ष आपका ग्राम प्रधान होता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न अगला आपके सामने है, निम्न में से, निम्न में से विकसित टर्मिनेटर तकनीक का जो उपयोग है किस फसल में होता है? यानी कि जो आपकी टर्मिनेटर टेक्निक है, जो आपकी टर्मिनेटर तकनीक है, इसका उपयोग किस फसल के लिए किया जाता है? तो टर्मिनेटर तकनीक का जो प्रयोग है यह चावल की फसल के लिए होता है, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, चावल की फसल के लिए। भारत में ग्राम पंचायतों की कुल संख्या कितनी आपसे पूछा जा रहा है, इंपॉर्टेंट है। तो इसका मुझे एग्जैक्ट डेटा याद नहीं है, आप इस प्रश्न का आंसर गूगल कर लीजिएगा। मुझे जहाँ तक उम्मीद है कि भारत में जो ग्राम पंचायतें हैं उनकी टोटल संख्या ढाई लाख से ऊपर है, ढाई लाख से ऊपर जो है आपकी ग्राम पंचायतें हैं। एग्जैक्ट डेटा मुझे याद नहीं है, इसको इस प्रश्न को आप गूगल कर लीजिएगा और जो आपकी ग्राम पंचायत ग्रामीण विकास मंत्रालय की वेबसाइट है, उस वेबसाइट को आप, उस वेबसाइट को आप विजिट कीजिएगा तथा वहाँ पे आपको इसका जवाब मिल जाएगा तथा कमेंट बॉक्स में इसका जवाब देने की आप कोशिश कीजिएगा कि भारत में ग्राम पंचायतों की कुल संख्या कितनी है। तो लगभग मुझे जहाँ तक याद है कि ढाई लाख से ऊपर भारत में ग्राम पंचायतें हैं, लेकिन एग्जैक्ट फिगर मुझे याद नहीं है, तो एग्जैक्ट फिगर आप हमें बताएंगे। अगला प्रश्न आपके सामने है, बीस सूत्री कार्यक्रम किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में और किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में जो है बीस सूत्री कार्यक्रम प्रारंभ किया गया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो बीस सूत्री कार्यक्रम जो है ये आपका इंदिरा गांधी के कार्यकाल में प्रारंभ किया गया था, तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इंदिरा गांधी के कार्यकाल में बीस सूत्री कार्यक्रम शुरू किया गया था। उत्तर प्रदेश में दूध सहकारी समिति की स्थापना कब हुई थी, मतलब कहां पर की गई थी? तो उत्तर प्रदेश में दूध सहकारी समिति की स्थापना की गई थी आपकी लखनऊ में, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। लखनऊ में दूध सहकारी समिति की स्थापना की गई थी, तो ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही है। और भारत में कृषि लागत एवं मूल्य आयोग कहाँ पर स्थित है? आपसे पूछा जा रहा है कि भारत में जो कृषि लागत एवं मूल्य आयोग है यह कहाँ पर स्थित है, इसका हेडक्वार्टर आपसे पूछा जा रहा है। तो कृषि लागत एवं मूल्य आयोग का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा नई दिल्ली में, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। तथा कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की जो स्थापना की गई थी आपकी एक जनवरी, एक जनवरी दो हज़ार पन-, एक जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ को इंपॉर्टेंट है। एक जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ को जो है आपकी कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की स्थापना की गई थी, तो, तो आप इसे याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन सा जिला अंतर्राष्ट्रीय सीमा को सपोर्ट नहीं करता? आपको बताना है कि किस जिले की जो सीमा है वह अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं है, आपको बताना है उसका सही जवाब। तो भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा यानी कि नेपाल से कौन-कौन से जिले लगते हैं, तो इन्हें भी आप देख लीजिए। तो नेपाल से जिले आपके कौन-कौन से लगते हैं, तो मैं एक बार आपको बता दे रहा हूँ। जैसे महाराजगंज हो गया, सिद्धार्थनगर हो गया, बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच, लखीमपुर खीरी और पीलीभीत, ये जिले जो हैं आपके और टच होते हैं नेपाल की सीमा से, तो इनके बारे में आप याद कर लीजिएगा। महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, बलरामपुर, श्रावस्ती, बहराइच, लखीमपुर खीरी और पीलीभीत, तो इनके बारे में आप याद रखिएगा। वहीं दिए गए ऑप्शंस में से आपका जो बस्ती जिला है इसकी सीमा जो है नेपाल से टच नहीं होती है, तो इसके बारे में आपको याद रखना है। ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, ग्राम सभा में कितने आयु वर्ग के लोगों को सम्मिलित किया जाता है? इंपॉर्टेंट है।
तो आपकी जो एक ग्राम सभा होती है उस ग्राम सभा में आपके जो 18 वर्ष आयु के लोग होते हैं, यानी कि 18 वर्ष की आयु से ऊपर के जो लोग होते हैं उनको सम्मिलित किया जाता है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, 18 वर्ष आयु के लोगों को जो है ग्राम सभा में सम्मिलित किया जाता है। यानी कि जो आपकी ग्राम सभा होती है वह वोट देने की जो उम्र होती है लोगों की, वहाँ से स्टार्ट होने की वोट देने की जो उम्र आपकी रखेगी 18 वर्ष, तो 18 वर्ष की आयु के जो लोग होते हैं या उसके ऊपर के जो लोग होते हैं वे उनसे मिलकर ही आपकी ग्राम सभा बनती है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे बी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। उर्वरक के क्षेत्र में आत्मनिर्भरता के लिए उत्पादन हेतु किस क्रांति का, यानी कि उर्वरक के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने के लिए किस क्रांति को स्टार्ट किया गया था? तो उर्वरक के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनने के लिए जो क्रांति शुरू की गई थी उसका नाम है धूसर क्रांति, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो डी है बिल्कुल सही हो जाएगा, धूसर क्रांति। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, ऑप्शन आपका डी यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, दाखिल खारिज की रिपोर्ट किस न्यायालय में प्रस्तुत की जाती है? तो दाखिल खारिज की रिपोर्ट किस न्यायालय में प्रस्तुत की जाती है? तो तहसीलदार के न्यायालय में जो है आपकी दाखिल खारिज की रिपोर्ट प्रस्तुत की जाती है। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, और तहसीलदार के न्यायालय में। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से किस समिति ने पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान करने की सिफारिश की थी? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डेफिनेटली आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। तो इसमें से आपकी एल एम सिंघवी समिति और आपकी जो पी के थुंगन समिति थी, इन दोनों ने जो है आपकी पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान करने की सिफारिश की थी। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे ए जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा आपकी जो बलवंत राय मेहता समिति थी, यह पंचायती राज से संबंधित पहली समिति थी जिसका गठन किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन में। तथा आपकी जो बलवंत राय मेहता समिति थी, इसी, इसी ने त्रिस्तरीय त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था के प्रावधान को सम्मिलित करने की बात कही थी। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। वहीं एल एम सिंघवी समिति का टाइम पीरियड था उन्नीस सौ छियासी में। एल एम सिंघवी समिति को गठित किया गया था उन्नीस सौ छियासी में। इसके अलावा पंचायती राज से जुड़ी और भी समितियां हैं, जैसे आपकी अशोक मेहता समिति हो गई जिसका गठन किया गया था उन्नीस सौ सतहत्तर में। अशोक मेहता समिति का गठन किया गया था उन्नीस सौ सतहत्तर में। इसके अलावा एक समिति और थी जी वी के राव समिति, तो जी वी के राव समिति का गठन किया गया था उन्नीस सौ पचासी में। तो इन समितियों के वर्ष भी आप याद रखिएगा। बलवंत राय मेहता समिति पहली समिति थी जिसका गठन किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन में, और इसके बाद आई थी आपकी अशोक मेहता समिति जिसका गठन किया गया था उन्नीस सौ सतहत्तर में। उसके बाद थी आपकी जी वी के राव समिति उन्नीस सौ पचासी में, और उसके बाद थी आपकी एल एम सिंघवी समिति उन्नीस सौ छियासी में। ये सभी आपकी पंचायती राज से संबंधित समितियां हैं, तो इनके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत किस भाग को जोड़ा गया था? इंपॉर्टेंट है।
तो आपका जो चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम था, यह इसके तहत जो यह नगर पालिका से रिलेटेड है, किससे? तो नगर पालिकाओं से रिलेटेड है आपका चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम। तथा यह इसके तहत जो है भारतीय संविधान में जो पार्ट नाइन ए था, नौ क था, वह ऐड किया गया था। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा। चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत हमारे भारतीय संविधान में भाग नौ ए ऐड किया गया था। यहाँ पे पार्ट की बात हो रही है, भाग की बात हो रही है, तो भाग नौ ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो नगर पालिका से संबंधित है आपका चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम तथा भाग नौ भी आपका नगर पालिका से ही रिलेटेड है। तथा भाग नौ आप एक भाग नौ आपका जोड़ा गया था तिहत्तरवां संविधान संशोधन से तथा भाग नौ का संबंध आपका हो जाएगा किससे? तो ग्राम पंचायतों से। तो इसे भी आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, <clears throat> किस चार्टर अधिनियम के तहत मद्रास, कोलकाता तथा मुंबई तीनों महानगरों में नगर निगम की स्थापना की गई थी? इंपॉर्टेंट है। तो सत्रह सौ तिरानवे का जो आपका चार्टर अधिनियम था, इसी के तहत जो है मद्रास, कोलकाता और मुंबई इन तीनों जगहों पर महानगरों की स्थापना की गई थी। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, चार्टर अधिनियम सत्रह सौ तिरानवे। इंपॉर्टेंट प्रश्न अगला आपके सामने है, भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य आपको मिलेगा उत्तर प्रदेश, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक गन्ने का उत्पादन किया जाता है। सफेद सोना यानी कि व्हाइट गोल्ड के नाम से किस फसल को जाना जाता है? तो सफेद सोना के नाम से हम जानते हैं कपास को, कॉटन को, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। कपास को जो है सफेद सोना के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन आपका ए यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही जवाब हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है अगला प्रश्न आपके सामने, किस क्रांति में प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से कृषि क्षेत्र के सभी संबंधित क्रांतियों को सम्मिलित किया गया था? आपको उस क्रांति का नाम बताना है जिसमें कृषि क्षेत्र के लिए जितनी भी क्रांतियां चलाई गई थी उनको सम्मिलित कर दिया गया था। तो इस क्रांति का नाम है इंद्रधनुषी क्रांति, और इंद्रधनुषी क्रांति का मेन मोटिव था कृषि का संपूर्ण विकास। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, इंद्रधनुषी क्रांति। इंपॉर्टेंट प्रश्न अगला है, इन हरित क्रांति हरित क्रांति जो हुई थी इसका प्रभाव सर्वाधिक किस फसल पर पड़ा था? तो हरित क्रांति का जो प्रभाव था यह सर्वाधिक पड़ा था आपका गेहूँ और चावल की फसलों पर, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। 1960 के दशक में जो है आपकी शुरू की गई थी, 1960 का जो दशक था इसी दशक के दौरान जो है आपकी हरित क्रांति शुरू की गई थी। तथा भारत में हरित क्रांति का जनक हम कहते हैं किसको? तो भारत में हरित क्रांति का जनक माना जाता है एम एस स्वामीनाथन को, जिसे भी आप याद देखिएगा, एम एस स्वामीनाथन को भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। वहीं पूरे विश्व में हरित क्रांति का हम जनक किसे कहते हैं? तो नॉर्मन बोरलॉग को। किसको? तो नॉर्मन बोरलॉग को जो है पूरे विश्व में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके सामने है, संविधान में नगर पालिकाओं से संबंधित प्रावधान को किस अनुसूची में रखा गया, यानी कि नगर पालिकाओं से संबंधित जो प्रावधान है यह किस अनुसूची में है, यानी कि शेड्यूल में है, आपको उस शेड्यूल की पहचान करनी है। इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जा सकता है। तो नगर पालिकाओं से रिलेटेड कौन सा शेड्यूल है, तो आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। आपका शेड्यूल जो बारह है, आपकी जो बारहवीं अनुसूची है यह नगर पालिकाओं से रिलेटेड है। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या सही हो जाएगा, बारहवीं अनुसूची। तथा आपकी जो बारहवीं अनुसूची अनुसूची थी यह किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ी गई थी, तो चौहत्तरवां संविधान जो संशोधन था, चौहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत जो है आपकी बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। तथा बारह चौहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत ही हमारे संविधान में भाग नौ ए भी जोड़ा गया था, जो कि नगर पालिकाओं से ही रिलेटेड है। वहीं आपका जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम था उन्नीस सौ बानवे का, इसके तहत भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई थी, तो उन्नीस सौ बानवे का जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम था, इसके तहत भारतीय संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची ऐड की गई थी। और ग्यारहवीं अनुसूची अनुसूची का संबंध किससे है, तो आपकी जो ग्यारहवीं अनुसूची थी इसका संबंध है पंचायती राज से। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखने हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, और पंचायतों को शक्ति, अधिकार और उत्तरदायित्व किस अनुच्छेद में, यानी कि पंचायतों के शक्ति, अधिकार और उत्तरदायित्व किस अनुच्छेद में वर्णित है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो आपके पंचायतों के जो शक्ति हैं, उनके जो अधिकार है, उनका जो उत्तरदायित्व, उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है, यह वर्णित है आपकी और दो सौ तिरालीस जी में, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। जो आर्टिकल 243 जी है, इसी में जो है पंचायतों की शक्ति, अधिकार और उत्तरदायित्व का जिक्र किया गया है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। तथा पंचायतों से जुड़े आर्टिकल कहाँ से कहाँ तक हैं, तो आर्टिकल दो सौ तिरालीस आप याद कर लीजिएगा। आर्टिकल दो सौ तिरालीस ए यानी कि आर्टिकल दो सौ तिरालीस क से लेके आर्टिकल दो सौ तिरालीस अड़ तक, कहाँ तक, तो आर्टिकल दो सौ तिरालीस अड़ तक जो है आपकी है ग्राम पंचायतों से जुड़े प्रावधान हैं। तो इनके बारे में भी आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, दिया गया क्या है, और एकल सस्यन किसे कहते हैं, तो एकल सस्यन का संबंध होता है एक वर्ष में जो है केवल एक ही फसल को उगाना, इसको हम कहते हैं एकल सस्यन। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, एक वर्ष में केवल एक ही फसल को उगाना। कृषि में युग्म पैदावार का क्या आशय है, तो कृषि में युग्म पैदावार का आशय है एक फसल वर्ष में दो या दो से अधिक फसलों को उगाना। तो ऑप्शन बी भी इस प्रश्न का बिल्कुल सही हो जाएगा। कृषि में युग्म पैदावार का आशय होता है, मतलब होता है एक फसल वर्ष में दो या दो से अधिक फसल को उगाना। तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही है। 2011 के सेंसस के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिलाओं का प्रतिशत कितना आपसे पूछा जा रहा है। तो अभी मैंने इसके बारे में आपको बताया था कि 2011 का जो आपका सेंसस हुआ था उसके अनुसार उत्तर प्रदेश में महिलाओं का प्रतिशत कितना है, पुरुषों का प्रतिशत कितना है। तो महिलाओं की आबादी थी सैंतालीस दशमलव सात शून्य सात दो प्रतिशत, यानी कि महिलाओं की आबादी थी आपकी ये ह्यूमन वुमन को जाएँगे, महिलाओं को हो जाएगा सैंतालीस दशमलव सात दो प्रतिशत। और पुरुषों की आबादी कितनी थी? तो पुरुषों की आबादी थी आपकी बावन दशमलव दो आठ प्रतिशत। तो ये आपका ऑप्शन ए वाला पुरुषों की आबादी है उत्तर प्रदेश में, और महिलाओं की आबादी आपकी कुल हो जाएगी सैंतालीस दशमलव सात दो प्रतिशत। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। तथा उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या कितनी थी? उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस। तो ये डेटा भी आपको याद रखना है। राष्ट्रीय वन नीति 1988 के अनुसार कितने हिस्से पर वनों एवं वृक्षों का होना आवश्यक है? तो आपकी जो नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी थी, यानी कि जो आपकी राष्ट्रीय वन नीति 1988 थी, इसके अनुसार पूरे देश के 33% भूभाग पर जो है वनों और वृक्षों का होना आवश्यक माना गया था, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न आपके सामने है, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत पर्वतीय क्षेत्रों में केंद्र एवं राज्य सरकार द्वारा किस अनुपात में सहायता की जाती है? यानी कि यहाँ पे पर्वतीय क्षेत्रों की बात हो रही है, पर्वतीय क्षेत्रों में केंद्र सरकार कितना वहन करती है और राज्य सरकार कितना वहन करती है आपको बताना है। तो 90 संबंधी 10 का अनुपात है, यानी कि 90% आपकी केंद्र सरकार वहन करती है और 10% आपकी राज्य सरकारें वहन करती हैं पर्वतीय क्षेत्रों में। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे जो सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। तथा आपकी जो प्रधानमंत्री आवास योजना थी इसकी शुरुआत कब की गई थी? तो प्रधानमंत्री आवास योजना की शुरुआत की गई थी जून 2015 में। यह फैक्ट भी आपको याद रखना है, जून 2015 में प्रधानमंत्री आवास योजना की शुरुआत की गई थी। आलू उत्पादन किस क्रांति से संबंधित है? महत्वपूर्ण प्रश्न। तो आलू उत्पादन किस क्रांति से संबंधित है? तो आपकी गोल क्रांति से संबंधित है आपका आलू उत्पादन, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, गोल क्रांति से संबंधित है आपका आलू उत्पादन। अगला प्रश्न आपके सामने है, गुलाबी क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट है। तो प्याज और झींगा, प्याज व झींगा उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए जो आपकी है गुलाबी क्रांति स्टार्ट की गई थी और इसके जनक माने जाते हैं दुर्गेश पटेल, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, दुर्गेश पटेल जो है आपके गुलाबी क्रांति के जनक माने जाते हैं। राष्ट्रीय बीज निगम की स्थापना कब की गई थी? तो राष्ट्रीय बीज निगम निगम की स्थापना की गई थी उन्नीस में। ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, उन्नीस में राष्ट्रीय बीज निगम की स्थापना की गई थी। इंपॉर्टेंट अगला प्रश्न आपका, और भारत में सहकारी समितियों को किस संविधान संशोधन अधिनियम के तहत संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था? तो आपका जो संतान बेवा, आपका जो संतान बेवा संविधान संशोधन हुआ था, इसी के तहत जो आपकी सहकारी समितियां थी उनको जो है प्रदान किया गया था संवैधानिक दर्जा। तो नाइन्टी सेवेंथ अमेंडमेंट यानी कि ऑप्शन आपका जो ए है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। तथा इसी अमेंडमेंट के तहत ही हमारे भारतीय संविधान में भाग जो नौ ख था, भाग नौ बी था, वह ऐड किया गया था, तो इसे भी आप याद कर लीजिएगा। भाग नौ ख यानी कि भाग नौ बी जो है संतानवेवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत ही ऐड किया गया था। तो ये सारे फैक्ट आपको याद रखना है। दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना की शुरुआत कब की गई थी?
तो 20 नवंबर 2014 को आपकी दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना शुरू की गई थी। तो ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना आपकी 20 नवंबर 2014 को स्टार्ट की गई थी। <clears throat> अगला प्रश्न आपके सामने है, किस अनुच्छेद के तहत नगर पालिका में आरक्षण संबंधी प्रावधान किए गए हैं? तो आर्टिकल 243 आपका टी जो है और इसके तहत जो है आस्थानों का आरक्षण का प्रावधान किया गया है नगर पालिकाओं में। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, दो सौ तिरालीस टी। एक एकड़ कितने वर्ग गज के बराबर होता है? तो आपका जो एक एकड़ होता है कितने वर्ग गज के बराबर होता है? तो अड़तालीस सौ चालीस यानी कि चार हज़ार आठ सौ चालीस वर्ग गज के बराबर होता है आपका एक एकड़, यानी कि एक एकड़ में आपका चार हज़ार आठ सौ चालीस वर्ग गज होता है। तो ऑप्शन आपका जो ए है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने है, पहली बार जो कृषि की जनगणना थी वह कब की गई थी? तो पहली बार जो कृषि की जनगणना थी उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर के मध्य की गई थी। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, उन यहाँ पे ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा, सॉरी ऑप्शन बी, यानी कि आपका जो वित्तीय वर्ष उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर का था इसी के दौरान जो है आपकी पहली कृषि जनगणना की गई थी। भारत का कौन सा राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से वृक्षावरण में सबसे प्रथम पर है? तो हमेशा की तरह मध्य प्रदेश जो है वृक्षावरण में सबसे प्रथम पर है, यानी कि ऑप्शन आपका जो यहाँ पे ए है बिल्कुल सही हो जाएगा, मध्य प्रदेश। <clears throat> अगला प्रश्न आपके सामने है, एक मील में कितने गज होता है? तो एक मील आपका जो होता है सत्रह सौ साठ, सत्रह सौ साठ गज के बराबर होता है एक मील, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे <clears throat> सत्रह सौ साठ गज होता है आपका एक मील में। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। भारत में प्रति वर्ष कृषक यानी कि किसान दिवस कब मनाया जाता है? तो 23 दिसंबर का जो दिन होता है भारत में किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है, तथा यह जो दिवस होता है 23 दिसंबर का, यह चौधरी चरण सिंह का बर्थडे होता है, जन्म दिवस होता है, जिसको हम किसान दिवस के रूप में मनाते हैं। तो 23 दिसंबर आपका राइट, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न आपके सामने है, ग्रामीण व नगर समुदाय में एक वैज्ञानिक अंतर निम्न में से किस आधार पर किया जा सकता है? जनसंख्या के आधार पर, क्षेत्रफल के आधार पर, लोगों के व्यवसाय, व्यवसाय के आधार पर, या इनमें से कोई नहीं। तो ग्रामीण व नगर समुदाय में एक वैज्ञानिक अंतर जो है लोगों के व्यवसाय के आधार पर किया जा सकता है। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, लोगों के व्यवसाय के आधार पर। भारत में प्रथम नगर निगम की स्थापना कहाँ पर की गई थी? तो सोलह सौ सत्तासी ईस्वी में जो है आपका पहला नगर निगम स्थापित किया गया था चेन्नई मद्रास में। ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, मद्रास में पहला नगर निगम स्थापित किया गया था सोलह सौ सत्तासी ईस्वी में। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। एक हेक्टेयर में कितने एकड़ होते हैं, इंपॉर्टेंट है।
तो एक हेक्टेयर में आपका लगभग होता है दो दशमलव चार सात एकड़। तो यहाँ पे अगर हम बात करें लगभग की तो लगभग आपका क्या हो जाएगा, दो दशमलव पाँच वाला आपका लगभग के हिसाब से बिल्कुल सही हो जाएगा, यानी कि नियरेस्ट आपका डेटा जो होता है उसी को आपको सही लगाना होता है। तो यहाँ पे दो दशमलव पाँच एकड़ वाला आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। वहीं अगर हम एग्जैक्ट फिगर की बात करें तो एक एकड़ में आपका दो दशमलव चार सात, मतलब एक हेक्टेयर में आपका दो दशमलव चार सात एकड़ होता है। तो एग्जैक्ट फिगर भी आप याद कर लीजिएगा, दो दशमलव चार सात एकड़ होता है एक हेक्टेयर में। किस क्रांति को सदाबहार क्रांति के नाम से हम जानते हैं? तो इंद्रधनुषी क्रांति जो होती है उसको हम सदाबहार क्रांति के नाम से जानते हैं, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, इंद्रधनुषी क्रांति। अगला प्रश्न आपके सामने है, भारत में पंचायती राज दिवस कब मनाया गया, मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष 24 अप्रैल के दिन को हम भारत में पंचायती राज दिवस के रूप में मनाते हैं। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन बी यानी कि 24 अप्रैल। अनुसूची 11 जो है आपकी पंचायती राज संस्थाओं से जो संबंधित है, इस अनुसूची में कितने विषय हैं, कितने सब्जेक्ट्स हैं आपको बताना है। तो ग्यारहवीं अनुसूची में टोटल उनतीस सब्जेक्ट हैं जो कि आपकी पंचायती राज से, पंचायती राज, पंचायती राज से संबंधित हैं। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, उनतीस सब्जेक्ट, यानी कि टोटल उनतीस विषय हैं आपके ग्यारहवीं अनुसूची में, तथा आपकी जो ग्यारहवीं अनुसूची है यह पंचायती राज से संबंधित है। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। एक भूमि पर दो या दो से अधिक फसल उगाने को क्या कहा जाता है? तो अंतःफसली कृषि इसको हम कहते हैं, यानी कि एक भूमि पर दो या दो से अधिक फसल उगाने को हम अंतःफसली कृषि के नाम से जानते हैं, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। एक हेक्टेयर में कितने एकड़ होते हैं, ये प्रश्न आपका रिपीट हो गया है। तो दो दशमलव चार सात हेक्टेयर आप, मतलब दो दशमलव चार सात एकड़ आपका होता है एक हेक्टेयर में। तो ऑप्शन आपका यहाँ पे बी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। उनचासवां प्रश्न आपके सामने है, खेतों की माप खसरा खसौरी ख-, ख-, खसरा खतौनी में कि मतलब खेतों की जो माप होती है वो खसरा और खतौनी में किस पैमाने में अंकित की जाती है? तो खेतों की माप जो होती है आपकी खसरा और खतौनी में आपकी हेक्टेयर पैमाने में दर्ज की जाती है। तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, हेक्टेयर पैमाने में खेतों की जो माप होती है वो खसरा और खतौनी में दर्ज की जाती है। तो हेक्टेयर आपका राइट आंसर हो जाएगा। आज का लास्ट प्रश्न है, यहाँ पे मीट्रिक, यहाँ पे मीट्रिक होगा, मीट्रिक आपकी जो इकाई वाली व्यवस्था है और इसको कब लागू किया गया था? तो मीट्रिक इकाई वाली व्यवस्था आपकी लागू हुई थी एक अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, एक अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को आपकी मीट्रिक इकाई व्यवस्था लागू हुई थी। तो दोस्तों इस तरह से टॉप 50 एमसीक्यूज का जो पार्ट वन था हमारा ग्रामीण परिवेश का, उसको हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। I hope यह सीरीज आपको पसंद आएगी। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.